Welcome friend, मैं Vivek Kumar Q&A classes पर स्वागत करता हूँ। दोस्तों, आज हम एक नया requirement news लेकर आ रहा हूँ। यह है आपकी Indian Oil Corporation Limited Mathura refinery refinery division में इसकी requirement है। दोस्तों, इसकी ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन आपके एप्लीकेशन की जो होगी आपको सात एक दो हज़ार उन्नीस से स्टार्ट हो जाएगी और इसे आठ अट्ठाईस एक दो हज़ार उन्नीस तक आप इस एप्लीकेशन को रजिस्ट्रेशन कर सकते हैं। आप इस एप्लीकेशन को रजिस्ट्रेशन करने के लिए आपको उसके website W W dot I O C L dot C O dot com पर जाना होगा और इस पर आपको अप्लाई करना होगा। इसकी रिटन टेस्ट जो होगी होगी वो likely to be held in the month of the February 2019 में आपको फरवरी में आपको इसकी होगी। और साथ ही साथ मैं ये बता दूं कि इसकी जो ये जो requirement है, requirement of the experienced non executive personnel के लिए है, यानी कि जो हम जो ये जो पोस्ट है नॉन एग्जीक्यूटिव पोस्ट है और ये एक्सपीरियंस्ड कैंडिडेट के लिए है। जो आप एक्सपीरियंस्ड कैंडिडेट है वो ही अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों, मैं ये बता दूं कि ये क्या क्या है इसमें पोस्ट के लिए। तो इसमें जो पोस्ट है आपकी जूनियर इंजीनियर क्या है, junior engineering assistant for production के लिए है। इसके लिए आपको केमिकल डिसिप्लिन से आपको डिप्लोमा की होना चाहिए। इसमें टोटल वैकेंसी थर्टी टू है, इसमें जनरल की सिक्सटीन, एस सी का सेवन, एस टी का जीरो और O B C non creamy layer का नाइन पोस्ट है। और दूसरा पोस्ट है आपका junior engineer junior engineering assistant for power and utility. इसके लिए आपको पावर एंड यूटिलिटी से आपको डिप्लोमा की होना चाहिए। टोटल वैकेंसी है टू, जिसमें जनरल की एक पोस्ट है और ओबीसी की एक पोस्ट है। तीसरा पोस्ट है आपको junior engineering assistant for electrical. इसके लिए टोटल ELECTRICAL आपको डिप्लोमा होनी चाहिए ELECTRICAL से और टोटल वैकेंसी है तेरह, जिसमें से सात वैकेंसी है जनरल के लिए, तीन वैकेंसी एससी के लिए और तीन वैकेंसी ओबीसी के लिए है। चौथा है आपको junior engineering assistant for mechanical के लिए, जो आप MECHANICAL से डिप्लोमा किए हुए हों और इसमें वैकेंसी है, टोटल वैकेंसी पंद्रह है, जिसमें आठ जनरल की हैं, तीन एससी के लिए है और चार ओबीसी के हैं। और लास्ट है junior engineer assistant for instrumentation, ये आपको डिप्लोमा इन इंस्ट्रूमेंटेशन से होना चाहिए, जिसमें टोटल वैकेंसी छः हैं और इसमें से चार वैकेंसी आपको जनरल के लिए है, एक वैकेंसी एससी के लिए है और एक वैकेंसी ओबीसी के लिए है। दोस्तों, मैं इसके लिए मैं बता दूं कि एक्सपीरियंस कितनी होनी चाहिए, तो ये सारे के लिए मिनिमम एक्सपीरियंस वन ईयर का होना चाहिए।
देखिए मैं यहाँ पे दिखा दे रहा हूँ। देखिए minimum one year experience in post qualification experience in, पहले मैं बता दूं कि यहाँ जो junior engineer assistant for production के लिए है आपको three year diploma in chemical refinery and petrochemical engineering या बीएससी मैथ फिजिक्स केमिस्ट्री या industrial chemistry from the recognized institute से होना चाहिए। तो ये भी ग्रेजुएशन वाला भी भर सकते हैं जिन्होंने बीएससी आप लोग किए हुए हो मैथ फिजिक्स केमिस्ट्री से, और यदि वो इस एरिया में एक्सपीरियंस है तो ही भरें, क्योंकि इसमें मिनिमम प्रत्येक पोस्ट के लिए वन ईयर एक्सपीरियंस है। तो junior engineer assistant for production के लिए आपको minimum one year post qualification experience in operation rotating shaft of the pump house, fired heater, compressor, distillation column, reactor, heater exchanger ETC से आपको होनी चाहिए। और साथ ही साथ junior engineer assistant for power utility के लिए भी आपको थ्री इयर्स डिप्लोमा MECHANICAL या ELECTRICAL इंजीनियरिंग से होनी चाहिए या बॉयलर कॉम्पिटेंसी सर्टिफिकेट साथ में होनी चाहिए। और इसके लिए आपको क्या चाहिए, आपको experience for candidate processing diploma या matric with ITI fitter and holding boiler competency certificate आपको होनी चाहिए। और साथ ही साथ आपको इस क्षेत्र में आपको एक्सपीरियंस चाहिए। साथ ही साथ आपको मैं बता दूं कि junior engineer assistant for electrical के लिए आपको थ्री ईयर डिप्लोमा होना चाहिए ELECTRICAL इंजीनियरिंग से, और मिनिमम वन ईयर एक्सपीरियंस होना चाहिए आपको किस क्षेत्र में होना चाहिए, तो ये एक्सपीरियंस आपको होना चाहिए ऑपरेशन या मेंटेनेंस या पावर जनरेशन या डिस्ट्रीब्यूशन या सब स्टेशन से होनी चाहिए। और तीसरा है, सॉरी चौथा है junior engineer assistant for mechanical के लिए ये three year diploma in mechanical engineering किसी भी यूनिवर्सिटी से होनी चाहिए और साथ ही साथ आपको वन ईयर एक्सपीरियंस होने चाहिए। इसमें आपको एक्सपीरियंस आपको होनी चाहिए किस क्षेत्र में, तो इसमें आपको मेंटेनेंस, ओवरहॉलिंग या रोटेटिंग इक्विपमेंट या कंप्रेसर या गैस स्टीम टरबाइन या बॉयलर कॉलम इत्यादि में आपको एक्सपीरियंस होना चाहिए। फिर junior engineering assistant for instrumentation के लिए आपको three year diploma in instrumentation या इंस्ट्रूमेंटेशन एंड इलेक्ट्रॉनिक या इंस्ट्रूमेंटेशन एंड कंट्रोल इंजीनियरिंग से आपको डिप्लोमा किए होना चाहिए और साथ ही साथ मिनिमम वन ईयर एक्सपीरियंस होना चाहिए। किस क्षेत्र में होना चाहिए, तो maintenance of the modern instrumentation control system like DCS, PLC with electronic field instrumentation, control valves, smart इस चीज़ में आपको एक्सपीरियंस होना ज़रूरी है। दोस्तों साथ खास ही खास मैं एक चीज़ और बता देना चाहता हूँ कि इसके पहले आपको एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होनी चाहिए। तो जो भी आपको इंडियन में आपको छूट है, जैसे कि एज में छूट है या तो आपको कास्ट में छूट है, वो सारे दिए जाएंगे इसमें। और इसमें आपको मिनिमम एज 18 वर्ष और मैक्सिमम आपको 26 वर्ष जनरल कैटेगरी के होनी चाहिए। और जो छूट है भारत सरकार की तरफ से, उस तरह से आपको छूट आपको S C, S T, O B C और महिलाएं के लिए दी जाएंगी। दोस्तों ये मैं बता दूं एक बड़ा चीज़ कि इसमें वोमेन कैटेगरी के लिए आप फॉर्म अप्लाई नहीं कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ जो 1934 के एक्ट आया था उसके तहत इसमें क्या है, no womens allowed to work in the LPG storage and handling area. इस क्षेत्र के लिए आप नहीं हैं, इसलिए इसमें नहीं भर सकते हैं। दोस्तों रिजर्वेशन कैटेगरी के तो मैं बता ही दिया, अब मैं बता देता हूँ कि मिनिमम आपको एजुकेशनल क्वालिफिकेशन भी मैंने बता दिया। अब बता दे रहा हूँ कि इसमें क्या चाहिए। तो इसके लिए आपको ऑनलाइन एप्लीकेशन करना होगा, ठीक है। मिनिमम 18 ईयर्स और मैक्सिमम आपको 26 ईयर जनरल कैटेगरी के लिए होनी चाहिए। एस सी एस टी के 3 वर्ष छूट होना होगा आपको। पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट्स के लिए एज रिलैक्सेशन आपको 15 ईयर्स और एस सी एस टी के लिए आपको इस तरह से आपको छूट मिलेंगे। दोस्तों इस फॉर्म को आप ऑनलाइन ही अप्लाई कर सकते हैं। इसको अप्लाई करने के लिए आपको डायरेक्ट लिंक पर मैं अपने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी लिंक दे दूंगा, तो वहां से भी आप डायरेक्ट कर सकते हैं, और नहीं तो आप डायरेक्ट साइट से भी इंडियन ऑयल डॉट कॉम पर जाकर वहां से आप अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन इसका आप डेट आप याद रखेंगे कि स्टार्टिंग है ऑनलाइन एप्लीकेशन की 7 जनवरी 2019 से स्टार्ट होगी और लास्ट सबमिशन एप्लीकेशन का है 28 जनवरी 2019 तक, और last date receipt of the print out online application along with the supporting documents 4/2/2019 तक आप लोग कर सकते हैं। टेंटेटिव रिटन एग्जामिनेशन डेट है 17 फरवरी 2019 और टेंटेटिव अपलोडिंग रिजल्ट आपको 22 फरवरी को कर दी जाएगी। और tentative date of S P P T क्या है, इसमें आपको फिजिकल टेस्ट ली जाएगी, तो इसमें 20/3/2019 को होगी। और tentative date of uploading result of final selection का आपको 1/4/2019 को क्लियर कर दिया जाएगा। तो थैंक यू दोस्त, यदि हमारा वीडियो पसंद लगा होगा तो इसे लाइक शेयर और सब्सक्राइब हमारे चैनल को ज़रूर करें। और यदि हमारे चैनल को पहली बार जुड़ रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब और बेल आइकन को भी प्रेस करना ना भूलें, ताकि जो भी जो भी नया वीडियो अपलोड हो उसका नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। Have a nice day, thanks for video watching.